हेलो एवरीवन, मैं snigdha priyadarshini Dash। अब शुरू करते हैं PREMIKA novel की Part 1। Cuttack station में इस जगह को आते ही तुम्हारी याद आती है। इस सीमेंट बेंच के पास घूमते हुए मैंने खुद को नई तरह से ढूंढा। वो दिन थे जब मैं तुम्हें मुलाकात ना करूं तो तुम गुस्सा होती थी। मेरे चाहने से तुम अपनी नजरें झुका लेती थी। उस दिन को 20 साल हो गए, पर Cuttack स्टेशन की इस जगह को आते ही तुम बहुत याद आती हो। उस दिन तुम्हारी एज थी 18 और मेरा था 26। उस साल में हम इतने मासूम थे। तुम जब भी मुझे मुलाकात करती थी तो लेडीज हॉस्टल से अकेली आती थी और हम ढेर सारे बातें करते थे। हॉलीडे से पहले हम दोनों की आखिरी मुलाकात हुई थी। तुम आई तो उदास होकर आई। कुछ समय मुलाकात के बाद हमने एक दूसरे के साथ चिट्ठी से बात करने की कसम खाई। तुम जब घर को जाने की बात करती थी, मैं तुमको बस इतना पूछता था कि तुम कब लौटोगी, पर इस बार तुम्हारा जवाब कुछ अलग था। तुमने बताया कि मैं Cuttack फिर क्यों लौटूंगी। मैंने पूछा एक नादान बच्चे की तरह, तुम Cuttack नहीं लौटोगी तो पढ़ाई कैसे करोगी? उस दिन तुम मेरे रंग में रंग चुकी थी। हरे रंग की वो साड़ी में तुम एक परी जैसी लग रही थी। वो दिन को याद करती हूँ तो बहुत अच्छा लगता है कि तुम कितने सुंदर लगती थी और तुमको देख के मैं कितना सुकून महसूस करता था। आज का पार्ट इतना ही। तो फिर फ्रेंड, कैसा लगा आपको मेरी PREMIKA novel, जिसका AUTHOR है BIBHUTI PATTNAIK। अगर आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर करना। हो सके तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं अगली थर्सडे। Bye, take care.